हाय फ्रेंड्स, यूट्यूब पे आपका स्वागत है। दोस्तों मैं अनिल बागुल। तो दोस्तों यहाँ Auto Rickshaw Gyan में मैं बहुत ही अलग-अलग और छोटे-मोटे वीडियो बनाता हूँ। तो दोस्तों यह आपका प्यार ऐसे ही बनाए रखना। तो दोस्तों ऐसे वीडियो और आप जैसे फ्रेंड जो ऑटो ड्राइवर भाई है उनके लिए फटाफट वीडियो बनाते हैं। तो आगे चलते हैं। पर दोस्तों सबसे पहले चैनल पे नए आए तो लाइक करना और नीचे कमेंट करना आप कहाँ से हो, सिटी का नाम, और दोस्तों सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना, जिससे आने वाली हर वीडियो की अपडेट मिलती है। चलो फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जैसे आपके पास two stroke, four stroke, B S three, B S four, तो ये गाड़ियाँ होती है। तो दोस्तों अभी फ़िलहाल क्या होता है दोस्तों, जब ऑटो चलाते हैं आप बहुत दिन से ऑटो चलाते पर कभी कभार ऐसी चीज़ें हो जाती है जिसे आपको पता ही नहीं चलता। तो दिन के समय तो आपको पता चलता है, पर जब रात का समय हो तो ये चीज़ बहुत ही तकलीफदायक और परेशानी वाली काम हो जाता है। तो यार दोस्तों यहाँ मैं हूँ अनिल बागुल और आपके लिए मैं ऐसे वीडियो बनाता हूँ जो आपको समझ में आए और लास्ट तक बने रहना है दोस्तों, क्योंकि ऐसे वीडियो हर कहीं नहीं बनते हैं। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं ये चीज़ है टपकने वाली, वो है पेट्रोल या फिर आपके गाड़ी में से निकलने वाला ऑयल। पर दोस्तों ये कहाँ से गिरता है और ये क्यों गिरता है, तो इसकी जानकारी और डायग्राम आपको लास्ट तक ज़रूर देखना है और आपको इसकी जानकारी आज देने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ध्यान देना है, आपके पास टू स्ट्रोक हो, फोर स्ट्रोक हो, पर दोस्तों आप पेट्रोल गाड़ी चलाते हैं तो उनकी कुछ चीज़ें होती है। तो सबसे पहले पीछे चलते हैं और आग, आगे आपको ये चीज़ समझाता है। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं ये जो ट्यूब है, जो पाइप है ब्लैक कलर का, तो दोस्तों ये carburettor के नीचे की तरह होता है। तो दोस्तों ये जब इस तरह नीचे होता है तो इसमें से बहुत सारा पेट्रोल आपका नीचे फ्लो, जिसे overflow भी कहते हैं। पर दोस्तों ये ध्यान रखना, आपके पास ये प्रॉब्लम हो जाए कभी कभार तो इसे क्या करना है और इसकी निजात कैसी। तो दोस्तों ये मैं एक महीने तक ट्राई किया, तो इस जो ट्यूब है, ये पाइप है, इसको ऊपर इस तरह बांध दिया था। पर दोस्तों कभी कभार भूल जाए, जो पाइप निकल जाए तो आपका बहुत सारा पेट्रोल ऑयल नीचे जो ज़मीन पे आ जाता है और आपका बहुत सारा नुकसान हो सकता है और भी हो सकता है। तो दोस्तों आगे चलते हैं और इसकी पूरी डिटेल मैं आपको देने वाला हूँ। तो दोस्तों यहाँ अभी फ़िलहाल मैंने तो ये बहुत दिन तक किया था ट्राई था। अभी फ़िलहाल मेरा आरटीओ का पासिंग है और गाड़ी में कोई तकलीफ नहीं। धूल मिट्टी तो बहुत सारे, क्योंकि जो गाँव खेड़े में मिट्टी धूल मिट्टी उड़ती रहती है। पर दोस्तों वो बाद में बात करते हैं। सबसे पहले ये दो नट है, इसे खोलना है। एक एयर पाइप आता है जो ऊपर से एयर क्लीनर की तरफ से और इंजन की तरफ से। दो-, दोस्तों यहाँ सबसे पहले चौक की वायर निकालनी है। तो दोस्तों फिलहाल मेरे साथ है इमरान भाई जो फिटर है। तो आपको देख सकते हैं दोस्तों फिलहाल चौक की वायर आपको यूज़ करते हैं तो बहुत से ऑटो ड्राइवर नहीं यूज़ करते तो आपको दिक्कत हो सकती है, वायर ख़राब हो सकती और ये चौक ख़राब होने से आपका माइलेज, एवरेज और पिकअप में भी नुकसान हो सकता है। तो इस पर भी बाद में डिटेल में वीडियो में पहले भी बना चुका हूँ। तो दोस्तों फिलहाल आप फिलहाल ये देख सकते हैं ये चौक का पिस्टन है, छोटा है पर दोस्तों इसे थोड़ा ऑयल और साफ़ करने के बाद हो जाएगा। फिलहाल अभी जो एयर फिल्टर के थ्रू से पाइप आता है उसे खोल लेना है। जहाँ आपके पास फोर पॉइंट स्क्रू ड्राइवर हो उसे धीरे धीरे खोल लेना। उसके बाद आपको दोस्तों इंजन की तरफ से जो और एक क्लिप होती है उसे भी खोल लेना है। दोस्तों अभी खुलने के बाद देख सकते हैं पूरी तरह धूल मिट्टी है, तो दोस्तों कोई बात नहीं, पेट्रोल से साफ़ हो जाएगा। और दोस्तों इसकी जो पूरा डायग्राम है, एक एक चीज़ है, उसके अंदर क्या क्या होता है, स्क्रू होते हैं, किस तरह काम करता है, किस तरह वर्क करता है, ये चीज़ें आगे आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों बहुत से ऑटो ड्राइवर इन चीज़ों पे ध्यान नहीं देते जब आप ऑटो टू स्ट्रोक हो, फोर स्ट्रोक हो। पर दोस्तों यह होता है, आप सुबह सुबह गाड़ी स्टार्ट करते हैं, चौक का भी यूज़ करना है सुबह सुबह, जिससे क्या होता है दोस्तों, जो पेट्रोल और हवा का जो संतुलन होता है, जो लेवल होता है बराबर, चौक खींचने के बाद अच्छे से गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। एक ही आपके पास बटन स्टार्ट हो, की को कोई भी हो, तो इसे स्टार्टिंग ट्रबल बहुत ही कम देता है। तो फिलहाल अभी ये चार नट खोलने के बाद जो carburettor का नीचे का भाग है, तो दोस्तों ये पहले भी मैं वीडियो बना चुका हूँ, तो अभी सेकंड वाला है। तो दोस्तों जैसे भी कोई प्रॉब्लम हो तो इस पर मैं वीडियो बना देता हूँ और आपको। तो दोस्तों ये है फाइबर और उसके नीचे होता है फ्लूइड पिन, वैसे उसे Needle Valve भी कहते हैं दोस्तों, पर अभी अलग अलग राज्यों में अलग अलग उनकी भाषा जो चीज़ें होती है उनको बताने के लिए मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये छोटी सी चीज़ है, पर इससे क्या होता है, गाड़ी का जो एक्स्ट्रा पेट्रोल है या हवा है या ऑयल है वो निकल जाता है, या प्रॉब्लम स्टार्टिंग ट्रबल है, नुकसान होने से पहले, बचाने से पहले इस तरह ऑयल जो पेट्रोल है निकलता है। तो दोस्तों या बरसात में भी पानी जाए तो ये नीचे वाला जो एक्स्ट्रा पाइप होता है, ट्यूब होता है overflow का, तो इससे निकल जाता है। पर उसके लिए आपको क्या करना है आगे मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो दोस्तों ये खोलने के बाद आप देख सकते हैं ये है कम से कम सौ एक रुपये की होती है। उसका जो बी एस थ्री गाड़ी है, आपका carburettor है, तो इसमें ये पिन आती है। आगे रबर का हिस्सा होता है, पीछे जर्मल और पीछे पीतल का। ये छोटी सी पिन बहुत ही काम की है। अगर ये ख़राब हो जाए तो बहुत सारी चीज़ें दिक्कत होती है, वो आगे आपको तो मैं दिखाने वाला हूँ। पर दोस्तों आप समझ लेना, ये कभी प्रॉब्लम हो जाए, ख़राब हो जाए तो दोस्तों इसे डरने वाली बात नहीं है। तो इसका जो नंबर है वो भी नोट कर सकते हैं दोस्तों। तो इसे Needle Valve एक्सेस भी कहते हैं। तो दोस्तों चैनल पर नया है तो पहले लाइक करो, फिर उसके बाद कमेंट करो और दोस्तों बेल आइकॉन, इसके बाद सब्सक्राइब करना ना भूले। बेल आइकॉन दबाने से आपको आने वाले हर वीडियो के अपडेट्स आपको टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो दोस्तों ये है Auto Rickshaw Gyan। तो दूसरा दूसरे दोस्तों ये है पाइप, जो रबरी पाइप है, सी एन जी, एल पी जी और छोटा सी एन जी। तो B S three, B S four. तो दोस्तों बहुत से ऑटो ड्राइवर को ये नहीं पता होता, ये भी चेंज करना चाहिए। कम से कम चार पाँच साल हो या आपका जैसे भी माइलेज या पिकअप में कोई प्रॉब्लम आता है, तो बहुत से दोस्तों का प्रॉब्लम होता है, गाड़ी पिकअप नहीं ले रही है, एवरेज है, माइलेज का प्रॉब्लम। ये जेट है दोस्तों, ये उसका नीचे देख सकते हैं, एक एक स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। दूसरा दोस्तों यहाँ एक एडलिंग वाला स्क्रू है और एक एयर वाला, तो ये दोनों को आप छेड़खानी कर सकते हैं तो फिर माइलेज में प्रॉब्लम हो सकती है, स्टार्टिंग ट्रबल देता है। पर फिलहाल इसे हाथ नहीं लगाना है, अच्छा माइलेज है मेरे ऑटो का। पर दोस्तों ये जानकारी आपके लिए था। उसके बाद दोस्तों ये है सेंसर, थ्रॉटल सेंसर बोलते हैं इसे। ऊपर वाला जो वायर दिख रही है ब्लैक कलर की, तो फटाफट दोस्तों अभी इसे नए वाला जो पैकेट है उसमें जो पिन है फ्लूइड पिन उसे भी खोल लिया है। तो दोस्तों ये खर्चीले काम तो नहीं है, पर क्या होता है दोस्तों आप ऑन ऑफ जो आपका जो पेट्रोल टंक हो, पेट्रोल टंकी होती है उसका जो स्विच होता है उसे ऑन ऑफ करते रहना चाहिए, क्योंकि कोई बहुत से उसे यूज़ नहीं करता और ख़राब हो जाता है, उसकी वायर होती है तो या रॉड होता है वो भी ख़राब हो जाता है।
इधर दिखा ना इधर रखना
अभी नई वाली आप देख सकते हैं पिन और पुरानी में किससे डिफरेंट है।
हाँ बराबर बोला ये पिन
तो इसका पीतल का हिस्सा पूरी तरह अच्छा है और जो पुरानी है उसका पूरी तरह घिस चुका है, इसकी वजह से जो पेट्रोल है या ऑयल है जो ओवरफ्लो हो जाता है और नुकसान हो जाता है।
ये पिन बराबर ये पिन का प्रॉब्लम
तो फिलहाल ये फिटिंग हो चुकी है, ज़्यादा मुश्किल भरा काम नहीं, पर उस खोलने के बाद आपको जेट हो उसके क्लीन कर लेना है, जिससे माइलेज जो स्टार्टिंग का ट्रबल है या पिकअप का वो भी निकल जाता है दोस्तों। आधा अधूरा काम नहीं करे, क्योंकि मैंने पहले भी इसके पहले वीडियो डाल चुका हूँ। तो दोस्तों आगे मैं आपको उसकी पूरी तरह जो डायग्राम है वो भी देख सकते हो और उसका स्क्रीनशॉट लेके रखना है, आप खुद फिटिंग करना चाहते हो तो। तो दोस्तों मेरे साथ है इमरान भाई और मैं हूँ अनिल बागुल। Auto rickshaw Gyan में आपको मैं ऐसे ही वीडियो डालता हूँ जिसे आपको पसंद आए। दोस्तों मैं आप शेयर ज़रूर करें और दोस्तों आपकी दुआ आपका प्यार ऐसे ही बनाए रखना। दोस्तों मैं आपके लिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो इसलिए बनाता हूँ क्योंकि आपको पसंद हो, लाइक करो, शेयर। और दोस्तों एक बात ध्यान में रखना है, कभी कभार क्या होता है आप जल्दबाजी में आधा अधूरा वीडियो देख देते हैं और उसका स्किप कर देते हैं और बाकी जानकारी आपके लिए वैसे ही रह जाती है। तो दोस्तों यहाँ जो एक्सीलेटर का पिस्टन होता है उसे भी अच्छे से ऑयल और थोड़ा सा घिस लेना है, इसे जाम हो जाए तो इससे वर्किंग या एक्सीलेटर देते टाइम में तकलीफ होती है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं अभी फ़िलहाल जो एक्स्ट्रा एयर फ्लो का जो नट होता है उसे खोल लेना है, क्योंकि दोस्तों ये आप खोलते नहीं बहुत दिनों तक जाम हो जाता है, पर अच्छे से वर्क नहीं करता और पानी या फिर कोई भी कचरा हो तो इसमें से निकल जाता है। तो दोस्तों यहाँ भी ध्यान देना है आपको, इसे एक बार तो भी खोल लेना है जब फिटर के पास हो या खुद, पर एक जल्दी खुलता नहीं, वो एक बार खुल गया तो इसे अच्छे से कस देना है और फिर उसके बाद आपका ऑटो सही ढंग से काम करना चलता है और वर्क करना, जैसे पेट्रोल हो हवा हो उसका मिक्सचर। और दूसरा पिक पिकअप के लिए ये देखो ये ये जो पाइप है इसे हाउस पाइप भी कहते हैं, ये फोर स्ट्रोक का है, टू स्ट्रोक का अलग होता है। तो ये भी पिकअप के लिए भी बहुत और माइलेज के लिए बहुत ही काम का है। तो दोस्तों ये इंजन और carburettor के बीच में होता है, तो ये ध्यान देना दोस्तों, इसका नंबर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर मिल जाएगा, आपकी कौन सा auto B S three B S four. तो दोस्तों चलो आगे और भी वीडियो आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों अभी फ़िलहाल ये फिटिंग होता है तो आपको जब डायग्राम आगे दिखा देता हूँ, एक्सलेटर हो, पिस्टन का जो चौक का पिस्टन है उसमें थोड़ा सा ऑयल लगाना है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं केबल एक्सलेटर ऑटो ओवरफ्लो जैसे फ्लॉट जेट और थ्रोटल जो सेंसर होता है, आइडलिंग स्क्रू है, एयर स्क्रू है और थ्रोटल वाल्व। तो ये चीज़ का स्क्रीनशॉट ज़रूर लेना है दोस्तों और फटाफट आगे फिटिंग कर देते हैं। तो दोस्तों इसके थोड़ा थोड़ा ऑयल है अच्छा वाला लगा देना है, जैसे आप ले एक्सलेटर हो जैसे जाम ना हो और अच्छे से वर्क करे, गाड़ी स्टार्टिंग में स्मूथ हो। और दोस्तों सेटिंग करते समय भी ध्यान देना है आपको, आपका जो गाड़ी का आरपीएम है तो अच्छे से कम से कम ही रखना है, ज़्यादा नहीं, उसमें माइलेज में और पिकअप में प्रॉब्लम देता है। और दोस्तों मशीन ज़्यादा गर्म ना हो, ओवर हीटिंग ना हो, ये भी चीज़ें आपको आगे मैं बता चुका हूँ।
तो दोस्तों यहाँ मैं अनिल बागुल आपके लिए Auto Rickshaw Gyan में ऐसे ही वीडियो बनाता हूँ। तो ये पिस्टन है चौक का, तो इसे भी यूज़ करते रहना दोस्तों। कभी कभार ये यूज़ नहीं करते, सुबह सुबह आप गाड़ी स्टार्ट करते, इससे ये भी दिक्कत होता है और आपका नुकसान और बढ़ सकता है। तो फिलहाल ये फिटिंग हो चुकी है। और दोस्तों इसका जो carburettor सेटिंग है जैसे माइलेज के लिए, तो ये चीज़ें बहुत ही ज़रूरी होती है। तो दोस्तों यहाँ इमरान भाई और मैं आपके लिए ऐसे बहुत सारे वीडियो बनाते रहते हैं। तो ये पेट्रोल का पाइप लगा देते और उसका पेट्रोल जो टैंक ऑफ था अभी ऑन कर देते हैं। ये हो गया ऑन और पेट्रोल का सप्लाई चालू हो चुका है। उसके बाद स्विच, फिर आगे थोड़ा स्टेट टेस्ट लेते हैं। तो दोस्तों ये हो गया स्टार्ट। तो स्टार्ट होने के बाद आपको थोड़ा एडलिंग करना हो तो ये भी एडजस्ट आप देख सकते हो। तो फिलहाल अभी टू स्ट्रोक के भी देख लेना है दोस्तों, अभी फोर स्ट्रोक का हो गया। तो दोस्तों यहाँ टू स्ट्रोक ये देख सकते हैं, एयर का एडलिंग नट है और जो स्टार्टिंग का है, दोनों भी आपको पता है दोस्तों किस तरह करना है। एक को बहुत सारा कस देना है और दूसरे का थोड़ा थोड़ा ढीले ढीला उसे हौले हौले हाथ से स्क्रू को लूज़ करना है। तो दोस्तों यह स्टार्टिंग ट्रबल हो, पिकअप का हो, माइलेज का, ये यहाँ भी आपको carburettor में हो सकता है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, बाय।